तो बहुत दिन बाद मैं आज कोई वीडियो फिल्म कर रही हूँ तो आज की वीडियो होने बाली है बहुत ही इंट्रेस्टिंग क्योंकि आज की वीडियो में मैं एक मेकप लोग क्रेट करूंगी जो की होगा फुल फेस यूजिंग ओनली वन आईशादो पैलेट मतलब की मे बहुत ही अच्छा और बहुत ही खूबसूरत सा एक पैलेट है वहाँ पे आपको मतलब आपकी जितनी भी शेड्स की रिक्वेरमेंट है सारी की सारी पैलेट में आपको मिल जाएगा और इसका प्राइस भी बहुत ही अफॉर्डबल है मुझे ये सिर्फ 999 में मिला है और आपको बाद में दी जाएगी क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद ही आपको पता चलेगा और मैंने अपना फेस का जो बेस है वह मैंने कर दिया है विट अब्लीन सुपरस्टे 24 और सुपरस्टे फाउंडेशन के साथ तो अभी मैं बाकी की जू मेकप है वह स्टार्ट क पर आपको बेखिये चरहां कितनी सारी शेड्स मिल जाते हैं मतलब इतना सारा शेड्स आपके रिक्वेरमिंट्स जितनी भी है आप सारी की सारी शेड्स इसमें आपको मिल जाएगा तो बहुती अच्छा एक आइशारो पैलेट है मुझे ये बहुत जादा पसंद आया है और इसका pigmentation कैसा है वो मैं आपके सामने मेकप करके दिखाऊंगी तो इससे आपको पता चल जाएगा कि इसका जो shades है वो कितना अच्छा है और येस इसमें आपको ना मतलब आपको इसमें glittery type का जो shades आता है वो मिल जाएगा आपको mattes eyeshadow मिल जाएगे आपके contour का भी shades मिल जाएगा आपके eyebrow करने की आपकी blush on सब की shades इसमें है और ये आपको मिल जाएगा Cups and Lashes में तो Cups and Lashes में बहुत सारी ऐसे eyeshadow palette है beautiful lace की आपको वहां पे जाके चेक करना है link मैं नीचे description box में दे दूंगी आप जाके चेक कर लेना ठीक है तुछे लिए और देना करते वीडियो को start करते है तो first of all मैं start करूंगी आपनी eyebrow से तो eyebrow के लिए कि मैं यह वाला जो dark brown shade है बोलूंगी आप देख सकते हूं कि कितना pigmented है यह मतलब वन stroke में आपको बहुत ही अच्छा pigmentation मिल जाएगा तो यह यह मेरी eyebrow होगे अब difference देख सकते हो दोनों eyebrows के तो अभी बारी है आइस की twice के लिए अजसके छूआ टीजडा मेरी आथी और लोग, और लोग तो अभी इसा मेकप को कंप्लेट करते हैं तो इसके लिए मैं यूज़ करूंगी नाइका का काजल तो इसके लिए अप्लाई करूंगी मैं यूज़ किंडम अफ लैसे यह बहुत ही अच्छा है लैसे में रिसेंटली पुर्चेस यह को इसका प्राइस है 539 ओंडी 539 तो यह होगी मेरी लैश लगाना तो लैश के बाद आप देख सकते हो कि मेरा आइस कितना डिफाइन लग रहा है मैंने एक चीज़ स्किप कर दिया मैंने मस्कारा यूज़ करना पूल गया है तो कि इन माइंड तो अभी बाड़ी है कंटोर की फेस कंटोर की तो कंटोर के लिए मैं यहां पे यह वाली शेड लूंगी यह वाली कि ध्यान में रखना चाहिए कि यह बहुत जादा पिग्मेंटेड है क्योंकि यह आइस के लिए हैं तो थोड़ा सा अब को लेना है ज्यादा नहीं देना है तो अभी ब्लश के लिए ब्लश के लिए मैं लाइटर शेड लूई रही तो यहां ते मैं और से लिए यह वाली शेड पता नहीं आपको ठीक से दिखाई दे रहा है या नहीं कि यह कोरल शेड है अब भी बारी है हाइलाइटर की तो हाइलाइटर के लिए मैं पिंक पिंक सा यह शेड लेलू अब बारी हाइलाइटर के लिए लेलू आफ तो यह विए मेरा एकप कंपलीड तो कैसा लगा आपको यह बताना है कॉमेंट करके और आइशायो पैलट का रिविव वह आपको कैसा लगा वह कि आप फॉमिं शेक्शन में बताना और अगर आपको इसी जो एशेड पैलर उसमेंसे किसी का का मेक अप देखना है किसे कलर के उपर तो जरूर कॉमेंट पे बताना ठीक है तो मैं जरूर ट्राइ करूंगी तो मुझे तो यह मेक अपने बहुत ही अच्छा लगा है तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई